आदित्य मिश्रा और आप देख रहे हैं Royal Indian चैनल। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं English T20 Blast का मैच है WAS versus ESS, Warwickshire versus जो है इसेक्स के बीच में ये मैच खेला जाएगा। क्वार्टर फाइनल का ये जो है मैच नंबर वन है। फुल स्टैट्स और इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मिलेगी, तो वीडियो भाई पूरा देखना, बहुत ही डीपली इन्फॉर्मेशन आपको देने वाला हूँ। वीडियो पूरा देखना तो बनता है, स्किप करके मत जाना। सबसे पहले देखो यहाँ पर टोटल जो है चार क्वार्टर फाइनल के जो है मैच खेले जाएंगे। क्वार्टर फाइनल में जो यहाँ पे टीमें हैं वो यहाँ पर जो है पहला ये वा, ये वाला है, दूसरा ये वाला, तीसरा ये वाला, चौथा ये वाला। अब चार क्वार्टर फाइनल में से जो भी टीम यहाँ पे विन करेगी, चार क्वार्टर फाइनल है तो डेफिनेटली यहाँ पर जो है आठ टीमें हैं, आठ टीमों में से चार टीम विन करेगी, तो दो सेमीफाइनल होंगे, उसके बाद जो है हमें फाइनल मैच देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर अगर आप पॉइंट्स टेबल देखोगे ना तो ये नॉर्थ ग्रुप का पॉइंट्स टेबल है और ये जो है साउथ ग्रुप का पॉइंट्स टेबल है। इसमें हम बात करने वाले हैं वॉर्कशायर वर्सेस जो है यहाँ पर जो है इसेक्स के बीच में जो मैच खेला जा रहा है उसके बीच में जो है यहाँ पर बात करेंगे और आपको फुल स्टैट्स और इन्फॉर्मेशन देंगे। यहाँ पर नंबर वन टीम और नंबर फोर टीम जो है आपस में भिड़ने वाली है, नॉर्थ ग्रुप और जो है साउथ ग्रुप का। तो यहाँ पर डीपली इन्फॉर्मेशन है और इसमें अगर आप देखोगे पिच रिपोर्ट की आपको डीपली इन्फॉर्मेशन देंगे, हेड टू हेड के रिकॉर्ड्स देंगे, प्लेइंग इलेवन बताएंगे, प्लेयर के आपको स्टैट्स बताएंगे, बहुत कुछ है वीडियो में, वीडियो को आपको स्किप नहीं करना है। मैच के बारे में अब डायरेक्टली बात करते हैं। ये जो है क्वार्टर फाइनल का मैच नंबर वन है, ग्यारह बजे से मैच स्टार्ट होगा, दस बज के तीस मिनट पे इसका जो है टॉस होगा। टॉस से पहले आप क्या करिएगा कि टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहां पर हम अपनी जो है फाइनल जो स्मॉल लीग की हमारी टीम होती है ना, थ्री मेंबर और जो है फोर मेंबर की, वो आपके साथ में शेयर करेंगे। तो Telegram Channel पे जरूर से जुड़ जाइएगा। पिच रिपोर्ट की अगर मैं बात करूं, पिच जो है बैटिंग यहाँ पे ठीक ठाक देखने के लिए मिलती है। स्पिनर्स को यहाँ पर मिडिल ओवर में जो है थोड़ा सा सपोर्ट देखने के लिए मिलता है। 173 यहाँ पर एवरेज स्कोर है, मान के चलना 170 से 180 के राउंड जो है स्कोर देखने के लिए आपको जो है यहाँ पर मिल सकता है। वेन्यू पे अगर आप देखोगे टोटल इक्यानवे मैचेस हुए हैं, इक्यावन बार बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने विन किया है, उनतालीस बार बैट सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है। एवरेज स्कोर अगर आप देखोगे 163 का है, हाईएस्ट स्कोर देखोगे 242 का है, लोवेस्ट स्कोर अगर आप देखोगे 63 रन यहाँ पे लोवेस्ट है। इक्यानवे मैचेस में क्या हुआ है, 27 बार 150 रन से नीचे का स्कोर बना है, 30 बार 150 से 170 रन के बीच में बना है, 170 से 190 के बीच में 13 बार बना है और 190 से एबव जो है 21 बार बना है। वेन्यू पे जो लास्ट फाइव मैच खेले गए ना वो आप देख लो, रिसेंटली 2 जुलाई को मैच खेला गया था, बहुत ज़्यादा स्कोर नहीं बना था, टोटल 19 विकेट इस मैच में गिरे थे। उसके पहले भी अगर आप देखोगे तो काफ़ी अच्छा हाई स्कोरिंग मैच गया था, तेरह विकेट टोटल गिरे थे, तेईस जून को जो है मैच खेला गया था। यहाँ पर 9 जून को भी मैच खेला गया था जो कि हाई स्कोरिंग नहीं था, नौ उन्नीस विकेट इस मैच में भी गिरे थे यहाँ पर। बाकी उसके पहले 200 रन बने हैं, यहाँ पर भी देखोगे 200 रन बने हैं। तो यानी कि लास्ट फाइव मैचेस में तीन बार यहाँ पर 200 प्लस बना है और दो बार जो है 150 बेलो बना है, जिसमें जो है काफ़ी विकेट्स गिरे हैं। तो यहाँ पर दो सिनेरियो निकल के आता है, एक तो भाई हाई स्कोरिंग बनता है और दूसरा जो है यहाँ पे लो स्कोर बनता है। अब आपको इससे आइडिया लग गया होगा कि यहाँ पर जो है कौन सी टीम अच्छी है, स्ट्रांग है, वो अगर आप जान जाओगे तो आपको पता चलेगा कि कितना स्कोर बन सकता है। देखो यहाँ पर जो वाज की टीम है ना ये अच्छी है, स्ट्रांग है, इन्होंने हेड टू हेड में दो मैचेस खेले हैं 2015-2014 में दोनों बार जो है इन्होंने विन निकाला है। और अपने पॉइंट्स टेबल में भी जो है अगर आप देखोगे तो ये जो है नॉर्थ ग्रुप में नंबर वन टीम थी। चौदह मैच में से जो है ग्यारह मैच जीती थी। नो डाउट यहाँ पर आपकी जो फेवरेट टीम रहने वाली है वो जो है वॉस की टीम रहने वाली है। और यहाँ पर अगर आप रिसेंट फॉर्म भी देखोगे तो काफ़ी ज़बरदस्त रिसेंट फॉर्म है। जबकि इस एक्स का अगर आप देखोगे ना रिसेंट फॉर्म लास्ट के पाँच में से जो है चार मैच ये लॉस करके टीम आ रही है। इससे आपको आइडिया लग गया कि हाँ भाई यहाँ पर जो है वॉस की टीम को ही फेवरेट करना है। और अगर वॉस की टीम अगर पहले बैट करती है तो वह आपको जो है 180 190 देखने के लिए मिल सकता है। और इस एक्स की अगर टीम जो है यहाँ पर पहले अगर बैट करती है ना तो आपको 170 180 जो है इतना देखने के लिए यहाँ पर मिलने वाला है। रिसेंट यहाँ पर लास्ट जो पाँच मैचेस खेले गए हैं ना, इन दोनों ही टीम्स के, वो भी हमने शेयर किए हैं। वॉस का अगर आप देखोगे, बैट फ़र्स्ट करते हुए 141 किया, लेकिन उसमें भी जो है इन्होंने विन निकाल लिया। उसके पहले एक सौ बहत्तर, दो सौ अट्ठाईस, एक सौ अस्सी तो नो डाउट बढ़िया स्कोर करते हैं बैट फ़र्स्ट करते हुए। इसेक्स का टीम का अगर आप देखोगे, बैट फ़र्स्ट करते हुए इन्होंने भी 225 किया है 209 किया है, एक सौ चौरासी किया है, एक सौ छियासी किया है। विकेट्स खर्च करती है ये टीम, लेकिन ये टीम भी जो है अच्छा स्कोर करती है। इससे आपको जो है काफ़ी आइडिया लगेगा। लास्ट फाइव मैच जो है जरूर से हर टीम का आप देखा करें। अब बात करते हैं यहाँ पर प्लेइंग इलेवन की। सबसे पहले वॉस टीम की प्लेइंग इलेवन देखते हैं। एलेक्स डेविस के साथ में आर एस जो है आर एट्स आपको ओपन करते हुए नजर आएँगे। वन डाउन पे क्रिस बेंजामिन है, उसके बाद सैम हैन है, ग्लेन मैक्सवेल है, डेन मोस्ली है, उसके बाद जो है जैक बेथल है, फिर हेनरी ब्रुक्स है, उसके बाद डोमिनिक डार्क है, जैक लिंटन है और उसके बाद ओलिवियर है। तो ये जो है वॉस टीम की प्लेइंग इलेवन है। प्लेयर रोल साइड में हमने लिखे हुए हैं, तो आप इन टीम का जो है प्लेयर रोल भी देख सकते हो। इनकी टीम में अगर आप देखोगे तो आपको जो है टॉप ऑर्डर में आर एट्स जो है आपको यहाँ पर जो है लेफ्ट हैंडेड दिखाई देंगे। साथ ही साथ डेन मोस्ली जो है आपको लेफ्ट हैंडेड, जैक बेथल जो है आपको लेफ्ट हैंडेड यहाँ पर जो है बैटर दिखाई देने वाले हैं। अब यहाँ पर हम देखते हैं इस एक्स की प्लेइंग इलेवन की। एडम रोसिंगटन के साथ में डी लॉरेंस आपको ओपन करते हुए नजर आएँगे। वन डाउन पे माइकल पेपर हैं, उसके बाद जो है एफ खुशी है, फिर पॉल वॉल्टर हैं, एम चिटली हैं, उसके बाद डेनियल सैम्स हैं, सिमरन हार्मर हैं, सिमोन हार्मर हैं, उसके बाद जो है सेन सेटनर हैं, उसके बाद जो है एरॉन बीर्ड हैं और यहाँ पर सैम कुक है। ये इस एक्स टीम की प्लेइंग इलेवन है। राइट हैंडेड मोस्टली आपको यहाँ पर जो है प्लेयर दिखाई देंगे। पॉल वॉल्टर एकमात्र जो है यहाँ पर लेफ्ट हैंडेड जो है बैट करते हुए आपको नजर आएंगे। तो दोनों ही टीम की playing eleven with batting order यहाँ पर हमने लिखा है, तो वो आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। प्लेयर की रिसेंट फॉर्म देखते हैं। एलेक्स डेविस का अगर आप देखोगे रिसेंट फॉर्म लास्ट के पाँच छः मैचेस का भाई काफ़ी पुअर फॉर्म से चल रहा है। और अगर आप हेड टू हेड में देखोगे तो एक ही मैच खेला है जिसमें 80 रन स्कोर है। वेन्यू पे अगर आप देखोगे 19 का एवरेज है, तो उतनी अच्छी पिक नहीं है, ग्रैंड लीग की टीम में इनको रिमूव कर सकते हो। आर एट्स का अगर आप देखोगे ना रिसेंट फॉर्म भाई काफ़ी ज़बरदस्त है, बैक टू बैक जो है फिफ्टी मार के आ रहे हैं। हेड टू हेड में वैसे रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन वेन्यू पे पंद्रह मैचेस खेले हैं, बीस का स्कोर एवरेज है और तीन सौ पाँच रन इन्होंने किए हुए हैं। क्रिस बेंजामिन का भी अगर देखोगे तो ये बंदा अपने दिन पे अच्छा करता है, बाकी आपके ऊपर मर्जी है कि आप लेना चाहते हो तो ले सकते हो। मैं आपको जो है क्रिस बेंजामिन को उतना रिकमेंड नहीं करूंगा। काफ़ी सारे लोग लेके आए हैं, आप भी चाहो तो ले सकते हो अपने टीम में। इसके बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको जो प्लेयर्स मिलते हैं उसमें आते हैं सैम हैन। सैम हैन का अगर आप देखोगे 97, 79, 100, भाई बहुत बढ़िया प्लेयर है। वेन्यू पे सैंतालीस मैचेस में 36 की एवरेज है, तो बहुत अच्छा रिकॉर्ड है। मैक्सवेल बैट बॉल दोनों कर रहे हैं, लेकिन अगर आप देखोगे ना तो किसी किसी मैच में जो है विकेट मिल रहा है। मोस्टली मैचेस में जो है आपको विकेट लेस ही जो है दिखाई देंगे, बैट से अच्छा स्कोर करके आपको दे सकते हैं। डीन मोस्टली जो है बढ़िया ऑप्शन रहने वाले हैं, इनको अपनी ग्रैंड की टीम्स में जरूर से ट्राई कर लेना एज अ सीवीसी, बहुत बढ़िया ऑप्शन रहने वाले हैं। लास्ट मैच की जो है इनकी बॉलिंग डिटेल्स देखते हैं। अगर आप देखोगे ना यहाँ पर डोमिनिक डार्क लास्ट मैच खेले थे, डोमिनिक डार्क ये इससे पहले जो है नहीं खेल रहे थे और चार ओवर पूरे किए थे, पावर प्ले और डेथ में गेंदबाजी कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट ऑप्शन बन जाती है, कुछ रन भी करके आपको दे सकते हैं। साथ ही साथ जो है हैन दिल्ली भी ऐसे करके प्लेयर हैं, तो भाई नाम प्रोनाउंस करने में मिस्टेक हो तो उसको इग्नोर करना। बाकी ये भी जो है आपको डेथ में गेंदबाजी करते हुए मिल जाएंगे अगर खेलेंगे तो। मैक्सवेल ने सिर्फ जो है एक ही ओवर डाला था, लेकिन आपको बता दें कि तीन चार ओवर डाल सकते हैं, मैक्सवेल का कोई भरोसा नहीं है बॉलिंग करेंगे भी या नहीं, लेकिन इतना बस मान के चलना कि दो ओवर मेरे हिसाब से जो है इनको पक्का मिलने वाले हैं इस मैच में। एच ब्रुक्स बढ़िया ऑप्शन है, पर जो है ये आपको जो है मिडिल ओवर में गेंदबाजी करते हुए मिलेंगे। लास्ट मैच में तीन विकेट लेकर गए, बढ़िया ऑप्शन रहने वाले हैं, जनरली विकेट निकाल लेते हैं। एक प्लेयर और भी रहेगा जैक लिंटन, अगर आप देखोगे ना रिसेंट फॉर्म तो भाई उतना कोई जबरदस्त नहीं है, लेकिन जब विकेट लेते हैं तो गुच्छों में लेते हैं, तो ध्यान रखिएगा गुच्छों में विकेट लेके आपको जो है ग्रैंड लीग ये विन करवा सकते हैं। इसेक्स टीम की अगर मैं बात करूं, रोसिंगटन का अगर आप देखोगे रिसेंट फॉर्म तो ये जनरली आपको 25-30 पॉइंट देके जाते हैं। बाकी हेड टू हेड के चार मैचेस में अगर आप देखोगे सिर्फ 33 रन है, तो काफ़ी पुअर रिकॉर्ड है। वेन्यू पर भी देखोगे 11 का एवरेज है। डी लॉरेंस बढ़िया ऑप्शन है, अगर आप देखोगे लास्ट में जो है 58 किया, यहाँ पर 152 किया है, तो भाई बढ़िया ऑप्शन रहने वाले हैं, बहुत बढ़िया ऑप्शन रहने वाले हैं। डेफिनेटली आप जो है अपनी टीम्स में इनको जो है ले सकते हो। सभी प्लेयर्स का यहाँ पर आपको जो है स्टैट्स पूरा देखने के लिए मिलेगा, या recent form, head to head का रिकॉर्ड और जो है इनके हेड वेन्यू रिकॉर्ड, सभी चीज़ आपको जो है इस वीडियो में शेयर की गई है। यहाँ पर इनकी लास्ट मैच की बॉलिंग डिटेल्स देखते हैं। डेनियल सेम्स इस सीजन बहुत ही खतरनाक खेले हैं, पावर प्ले जो है सॉरी यहाँ पर बैट से भी जो है परफॉर्म किया है, बॉल से भी परफॉर्म किया है, सीवीसी के लिए बहुत बढ़िया ऑप्शन रहने वाले हैं। पावर प्ले में और डेथ में गेंदबाजी करते हुए मिलेंगे, तो ये जो है एक अच्छी इंपॉर्टेंट आपको सीवीसी की जो है चॉइस बनते हैं। इसके बाद आते हैं ए बियर्ड, कुछ खास ऑप्शन नहीं है, आप ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई कर लेना। बाकी सैम कुक को लेके जा सकते हो। यहाँ पर जो है पॉल वॉल्टर और जो है एम क्रिचली, साथ ही साथ सीमन हार्मर, ये बढ़िया बढ़िया ऑप्शन है, तो इनको आप अपने टीम में जो है ट्राई करना कि इनको, इन प्लेयर्स को जो है अपने टीम में आप प्रेफर करो। बात करते हैं टॉप पिक्स की। टॉप पिक्स यानी कि की प्लेयर, इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन से रहेंगे। एम क्रिचली, साथ ही साथ डीन लॉरेंस और डेन मोस्ली, उसके बाद Glenn Maxwell, Sam Hain, R Yates, Michael Pepper और जो है डेनियल सैम्स, ये बढ़िया बढ़िया प्लेयर्स हैं। स्मॉल लीग की टीम में इन प्लेयर को अपने टीम में लेके जाना मेरे भाई बहुत बढ़िया ऑप्शन रहने वाले हैं। अगर आप स्मॉल लीग में सीबीसी जा रहे हो, एम क्रिचली, डीन लॉरेंस और यहाँ पे डेन मोस्ली और जो है ग्लेन मैक्सवेल, ये चार आपको सबसे बेस्ट ऑप्शन मिलती है। इनको सीबीसी करना, इन्हीं को इन्हीं में जो है मोस्टली आपके जो अपोनेंट है ना वो सीबीसी करते हुए जो है मिल जाएंगे। ग्रैंड लीग में जा रहे हो तो यार सैम हैन को ट्राई करना बहुत बढ़िया प्लेयर है, आपको जो है तगड़े रन करके दे सकता है। आर येट्स का भी जो है जबरदस्त फॉर्म है, आई मैक जो है माइकल पीपर भी जो है ज़बरदस्त फॉर्म में है। तो इन तीनों प्लेयर्स को जो है आपको हंड्रेड परसेंट जो है सीबीसी करना ही करना है। बाकी डेनियल सैम्स को तो भाई पूरी दुनिया करने वाली है, तो इनको आप छोड़ना मत, इनको अपनी टीम में जरूर से रखना और इनको भी जो है आप सीबीसी जरूर से ट्राई करना अपनी ग्रैंड लीग की टीम्स में। अब यहाँ पर हम बात करते हैं अपने जो है Telegram Channel के बारे में। तो गाइस टेलीग्राम का चैनल इंपॉर्टेंट रहेगा, यहाँ पर आपको टॉस की information, playing eleven, dream eleven team सभी चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं। तो आप टेलीग्राम का चैनल जरूर से मेरे भाई ज्वाइन कर लीजिएगा, यहीं पर आपको जो है फाइनल अपडेट्स वगैरह देखने के लिए मिलती है। अपनी डेमो टीम रेडी कर लेते हैं। और देखो टी ट्वेंटी ब्लास्ट का ना ये मैचेस जो हैं इसमें ठीक ठाक आप जो है इन्वेस्ट कर सकते हो, क्योंकि ये मैचेस काफ़ी अच्छे होते हैं और फेयर होते हैं। विकेट कीपिंग सेक्शन से शुरुआत करते हैं। एम पेपर, एलेक्स डेविस, साथ ही साथ क्रिस बेंजामिन और एडम रोसिंगटन। अब देखो बेंजामिन का भी जो है रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, प्लेयर भी उतने अच्छे नहीं है, अपने दिन पे अच्छा ये प्लेयर कर सकते हैं। सेम कंडीशन रोसिंगटन के भी साथ में अप्लाई होती है। तो इन प्लेयर्स को आप जो है ग्रैंड लीग की टीम में जो है लेके जाना। मैं यहाँ पर जो है माइकल पेपर और जो है एलेक्स डेविस दोनों को अपनी टीम में लेके जा रहा हूँ। डीन लॉरेंस बढ़िया ऑप्शन है, इनको अपनी टीम में लेके चलते हैं। सैम हैन को लिया है, आर एट्स को लिया है। अब देखो यहाँ पर आपको जो है ऑप्शंस जो मिलती है ना उसमें एफ खुशी है। एफ खुशी का अगर आप देखोगे पूरे सीरीज में सिर्फ दो ही मैच ऐसे खेले हैं जो कि इनके अच्छे गए हैं, जैसे कि ये वाला मैच जिसमें 88 पॉइंट इन्होंने दिया है, इसमें अगर आप देखोगे 89 पॉइंट दिया है। तो यही दो मैच हैं जिसमें इन्होंने जो है अच्छी, सॉरी इसके पहले जो है ये वाले मैचेस हैं, लेकिन यहाँ पर दो मैचेस अगर आप देखोगे ना तो इसमें अच्छे पॉइंट दिए हैं। ग्रैंड लीग में जो है ये बंदा काम कर सकता है, तो ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई कर लेना, स्मॉल लीग में लेके जाने की जरूरत नहीं है। अगर मैं बात करूं ऑलराउंडर सेक्शन से, Daniel Sams, Critchley, Glenn Maxwell, Dean Mousley और साथ ही साथ पॉल वॉल्टर, ये प्लेयर जो है डायरेक्टली हमारी टीम में रहने चाहिए। मैं तो ट्राई करूंगा, आपको बोलूंगा कि हर एक टीम में इनको लेके जाओ। बॉलिंग से अगर मैं बात करूं तो यार बॉलिंग में भी आपको काफ़ी अच्छी अच्छी ऑप्शंस मिलती है। अगर आप एच ब्रुक्स का देखोगे लास्ट मैच में भाई तीन विकेट लेके आ रहा है, जैक लिंटन भी ठीक ठाक ऑप्शन है। बाकी इसके बाद अगर मैं बात करूँ कुछ खास ऑप्शन यहाँ पे नहीं मिलती है। सेफ ऑप्शन की बात करें जो कि आपको रन करके और जो है विकेट निकाल के दे सकते हैं, वो है सैम हार्मर और जो है डोमिनिक डार्क। अब इसमें देखो अगर इस एक्स की टीम पहले बॉलिंग करती है ना तो मैं सैम हार्मर को जो है डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट अपनी टीम में प्रेफर करूंगा और अभी के लिए भी लिया हुआ है। अगर यहां पर जो है वॉस की टीम अगर पहले बॉल करती है फिर मैं डोमिनिक डार्क को जो है अपनी टीम में यहां पर प्रेफर करूंगा। सीवीसी की बात करें, नो डाउट यहाँ पर डेनियल सेम्स मेरे जो है कैप्टन रहने वाले हैं और वाइस कैप्टन की अगर मैं बात करूं तो डेन मोस्टली जो है यहाँ पर मेरे वाइस कैप्टन रहने वाले हैं। आप चाहो तो जो है ग्लेन मैक्सवेल को सीबीसी उनको भी दे सकते हो, बढ़िया ऑप्शन जो है वो भी रहने वाले हैं। तो ये हमारी जो है स्मॉल लीग की टीम है। आई होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने के लिए मिला होगा। टीम जो है लगभग लगभग फाइनल टीम है और अगर टीम में कोई भी चेंज होगा तो मैं आपको Telegram Channel पे जरूर से बता दूंगा। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे आप पहली बार आए हो तो चैनल को यार सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर देना। ऐसे ही चैनल को देखते रहो, सपोर्ट करते रहो। मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में।